Hello friends, this is Samit Gaurav और स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग network 18 media and investment limited के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टेड हैं या इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं तो आपको ये वीडियो पूरी ज़रूर देखनी चाहिए। तो दोस्तों, सबसे पहले हम इसका चार्ट देखते हैं। चार्ट में आप देखेंगे मार्च एंड में इसने लगभग पंद्रह रुपये का लो बनाया था, यहाँ पे आप देख रहे हैं चार्ट पे, और उसके बाद में अभी इसने लगभग पचास रुपये का हाई बनाया और उसके बाद में ये स्टॉक अभी डाउन ट्रेंड में आ चुका है दोस्तों। तो अगर आप इसका चार्ट लॉन्ग टर्म के टाइम हॉरिजन में देखेंगे तो मंथली चार्ट हम लगा लेते हैं और इसमें आप देखिए लगभग 2007 में ये कंपनी रजिस्टर हुई थी, उसके बाद में थोड़ा सा ये स्टॉक ऊपर गया, उसके बाद में कंटिन्यूसली ये स्टॉक डाउन ट्रेंड में है दोस्तों। और डेली चार्ट में अभी इसमें रिवर्सल आया है, लगभग पंद्रह सौ सॉरी पंद्रह रुपये का लो बनाने के बाद में स्टॉक ने पचास का ये स्टॉक हो चुका है। तो इसमें ये मूव क्यों आई है, इसकी हम लोग एक फंडामेंटल Analysis करेंगे। कुछ मेन पॉइंट फंडामेंटल में जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं उसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम टिकर टेप डॉट इन पे हम चलते हैं और वहाँ पे हम इसका रिटर्न प्रोफाइल देख लेते हैं। सबसे पहले कि डेली में आप देखिए लगभग डेढ़ परसेंट की गिरावट है। उसके बाद में वीकली चेक कीजिए तो लगभग पॉइंट सेवन थ्री परसेंट की इसमें तेज़ी। मंथली चार्ट पे सिक्सटी परसेंट का इसमें रिटर्न दिखा रहा है, मतलब एक महीने के अंदर अंदर इसने सिक्सटी परसेंट का आपको रिटर्न दिया है, जिसने आप देख रहे हैं मार्च के एंड में इसने दो बनाया था चौदह रुपये का। और वन ईयर में अगर आप चेक करेंगे तो फिफ्टी टू परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न है। फाइव ईयर में दोस्तों इसका रिटर्न निगेटिव ही होगा, देखिए चौंतीस परसेंट का निगेटिव रिटर्न है फाइव ईयर में। मैक्सिमम अगर आप देख लेंगे तो जब से ये कंपनी लिस्ट हुई है तब से आप देखिए 88% कंपनी डाउन है। अपनी लिस्टिंग से अगर आप चेक करेंगे तो 88% डाउन है दोस्तों ये कंपनी। उसके बाद में इसका रिटर्न भी देख लीजिए, रिटर्न वर्सेस एफडी में यहाँ पे कोई परफॉर्मेंस नहीं है कंपनी की, यहाँ पे डाउन थम्स डाउन मिलता है। यहाँ पे डिविडेंड रिटर्न्स में भी थम्स डाउन है। एंट्री पॉइंट में यहाँ पे ये कह रहा है कि स्टॉक अभी ओवरबॉट जोन में नहीं है। एक्चुअली ये जो पॉइंट होते हैं इससे हमें एक मोटा-मोटा कंसेप्ट समझ में आता है कि हमें कंपनी के अंदर क्या करना चाहिए, लेकिन 100% इन पॉइंट पे हमें बिलीव नहीं करना चाहिए दोस्तों। ये एक अंडरस्टैंडिंग के लिए आप यहाँ से ये पॉइंट चेक कर लें, कर सकते हैं। बाकी डिटेल में समझने के लिए आपको और अंदर फंडामेंटल पॉइंट्स भी देखने पड़ेंगे दोस्तों। और यहाँ पे देखिए स्मॉल कैप कंपनी है, आप ये चेक कर सकते हैं। और ये सब सारा पैरामीटर हम स्क्रीन डॉट इन के ऊपर देखेंगे, जहाँ पे हमें एक अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो उस लेकिन यहाँ पे हम इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न आपको दिखा देते हैं, जो ग्राफिकली हमें अच्छी तरीके से समझ में आता है। तो सबसे पहले हम प्रोमोटर्स की होल्डिंग देख लेंगे। तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग कंटिन्यूसली 75% है लगभग, जितनी मैक्सिमम हो सकती है अकॉर्डिंग टू सेबी रूल 75% से ज़्यादा आपकी होल्डिंग नहीं हो सकती है। तो प्रोमोटर्स की होल्डिंग फुल होल्डिंग है यहाँ पे 75% की।
और उसके बाद में हम देख लेते हैं यहाँ पे डी I Is यानी कि डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर्स की होल्डिंग। यहाँ पे आप देखिए बहुत ज़्यादा होल्डिंग नहीं है, 1.29% की होल्डिंग है। अगर पिछले क्वार्टर में इन्होंने थोड़ी सी इंक्रीज की थी बट फिर से इन्होंने डाउन की कर दी है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिए। इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको ये सारी चीज़ें रिसर्च जरूर करनी चाहिए, उसके बाद ही आपको कोई भी इन्वेस्टमेंट का डिसीजन लेना चाहिए। एफ I I देखिए 4% की होल्डिंग थी दिसंबर 2018 में, उसके बाद में थोड़ा थोड़ा करके इन्होंने डिक्रीज किया और आज की डेट में यानी मार्च 2020 के क्वार्टर में 3.14% की होल्डिंग रह गई है सिर्फ एफ I Is की। तो इन सब पॉइंट को आपको कंसीडर करना चाहिए दोस्तों। बाकी अगर आप स्मॉल कैप में देख लीजिए तो स्मॉल केसेस में, तो स्मॉल केसेस के किसी पोर्टफोलियो में इस, इस पर्टिकुलर स्टॉक को आ, मतलब क्या लिस्ट नहीं किया गया, उसमें किसी भी स्मॉल केस में ये कंपनी इंक्लूड नहीं की गई है स्मॉल केस में। और उसके बाद में अब हम चलते हैं दोस्तों, यहाँ पे हम कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स होते हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने अपने स्क्रीन डॉट इन की वेबसाइट पर लगाए हुए हैं, वो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले आप मार्केट कैप देख लीजिए, इसकी चार हज़ार दो सौ सत्तासी करोड़ की मार्केट कैप है। करंट प्राइस दोस्तों चल रहा है चालीस रुपये पचानवे पैसे। फिफ्टी टू वीक हाई जो अभी इसने रिसेंटली लगाया है फोर्टी नाइन पॉइंट सिक्स फाइव का, फिफ्टी टू वीक लो है चौदह रुपये सत्तर पैसे का, जो कि मार्च एंड में मार्च एंड में अभी इसने लगाया था और वहाँ से ये स्टॉक रिवर्स हो गया और इतना रिटर्न उसने दे दिया है। बुक वैल्यू आप चेक कीजिए, सबसे important factor book value company की फोर पॉइंट नाइन थ्री रुपीज़ की है। अगर आप देखेंगे तो बुक वैल्यू से स्टॉक बहुत ज़्यादा ऊपर ऊपर की तरफ ट्रेड कर रहा है यहाँ पे। उसके बाद में डिविडेंड यहाँ पे कंपनी पे नहीं कर रही क्योंकि इसका अर्निंग कंपनी की नहीं हो पा रही है। उस, उसके बाद में आप देखिए फेस वैल्यू पाँच रुपये की है। डेट टू इक्विटी रेशियो अगर आप चेक करेंगे तो कंपनी के ऊपर डेट बहुत ज़्यादा है, सिक्स पॉइंट थ्री टू का डेट टू इक्विटी रेशियो है, जो कि बहुत ज़्यादा माना जाता है इंडस्ट्री के अंदर। इंटरेस्ट कवर रेशियो अगर चलो ठीक है मान लेते हैं डेट ज़्यादा है तो इंटरेस्ट कवर रेशियो अच्छा होना चाहिए, लेकिन वो भी अच्छा नहीं है। 2.5 के ऊपर जाता है तो अच्छा माना जाता है, लेकिन जितना ज़्यादा ऊपर होगा उतना ज़्यादा और अच्छा है कंपनी के लिए। बट यहाँ पे डेट तो बहुत ज़्यादा है, बट डेट को पे करने के लिए इनके पास में कैश नहीं है। 1.82 का ही आ, मतलब ठीक है डेट पे कर सकती है, मतलब जितना कंपनी के ऊपर डेट है आ, उसको इंटरेस्ट पे करने के लिए 1.8 टाइम्स उसके पास में पैसा है। बट अगर 2.5 से ऊपर होता है या, या 2.5 होता है वहाँ पे इसको अच्छा माना जाता है। तो यहाँ पे हम इसको थम्स डाउन देते हैं, यहाँ पे थम्स अप नहीं है। बाकी enterprise value enterprise value to EBITDA ratio check करेंगे तो 10 के नीचे रहता है तो इसको अच्छा माना जाता है, 17 के ऊपर है तो इसको हम लोग यहाँ पे भी थम्स डाउन देते हैं। Market cap to sales ratio अगर चेक करेंगे तो यहाँ पे पॉइंट एट का है, जो कि ये शो करता है कि अभी सेल जो है उसकी वो मार्केट कैप से ज़्यादा है। तो इस चीज़ को कंसीडर कीजिए। शायद हो सकता है कि अगर कुछ कंपनी में पॉजिटिव है, अगर ये ऊपर जाने की कोशिश करेगा तो ये market cap to sales ratio बंद करने की कोशिश करेगा अगर कंपनी में कुछ पॉजिटिव हुआ, अदरवाइज़ ये नीचे ही ट्रेड करता रहेगा।
उसके बाद में आप अर्निंग पर शेयर देख लीजिए, यहाँ पे निगेटिव ही दिखाई दे रहा है और प्राइस टू बुक वैल्यू यहाँ पे एट टाइम्स अबव है प्राइस उसकी बुक वैल्यू से। इस चीज़ को आपको कंसिडर करना है जी। जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होते हैं वो मैं आपके साथ में ये शेयर करता हूँ। उसके बाद में कुछ प्रोज एंड कॉन्स यहाँ पे डिस्कस कर सकते हैं हम लोग। इससे हमें एक मोटा मोटा व्यू मिलता है जिसमें हम लोग हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं कर सकते हैं, बट हमें एक अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो जाती है कि हम इसमें क्या पॉजिटिव पॉइंट है, क्या नेगेटिव पॉइंट्स हैं, उससे हमें एक बेटर आइडिया मिलता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, यहाँ पे इन्होंने डेटर डेज को इम्प्रूव किया है। पहले 141 का डेटर डेज था, अब 92 कर दिया, जो कि एक पॉजिटिव बात है इस पर्टिकुलर कंपनी के लिए। बाकी नेगेटिव पॉइंट्स क्या हैं, यहाँ पे स्टॉक जो है अपनी बुक वैल्यू से एट टाइम्स ज़्यादा ट्रेड कर रहा है, तो वो नेगेटिव पॉइंट है। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो जैसा कि मैंने आपको बताया लो है, वो भी नेगेटिव पॉइंट है। बाकी रिटर्न ऑन इक्विटी इसकी जो है वो नेगेटिव है दोस्तों, अठारह परसेंट के लास्ट थ्री ईयर में, ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। बाकी लायबिलिटी है कंपनी के ऊपर तीन हज़ार चार सौ साठ करोड़ की लायबिलिटी है, जबकि इसकी मार्केट कैप सिर्फ चार हज़ार दो सौ करोड़ की है। तो यहाँ पे जो इनकी लायबिलिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं कंपनी के ऊपर। बाकी इस कंपनी के पास मुझे एक पॉजिटिव बात ये नज़र आती है कि पिछले दस सालों में अगर आप देखेंगे 2008 में इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पॉजिटिव में था। उसके बाद में देखिए 2009 में इनकी ऑपरेटिंग जो प्रॉफिट है वो निगेटिव में चला गया, यानी कि जो इनकी सेल्स हो रही थी उससे ज़्यादा इनके एक्सपेंसेस हो रहे थे, तो यहाँ पे निगेटिव है, ये निगेटिव फिगर ये। फिर यहाँ पे देखिए फिर से 300 करोड़, लगभग दो सौ चौरानवे करोड़ का निगेटिव फिगर, यानी लॉस में कंपनी, फिर लॉस कंटिन्यूसली कंपनी लॉस पे कर रही है। बट अगर आप देखेंगे यहाँ से, मतलब ये दो हज़ार मार्च दो हज़ार सत्रह से एक सौ छप्पन करोड़ का इनको लॉस था। उसके बाद में आप देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट की मैं बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देखिए इन्होंने इसको मैनेज किया है, मतलब इनका लॉस कम किया है, फिर उसके लॉस से ये कंपनी प्रॉफिट की तरफ कन्वर्ट हुई है। यहाँ पे जब सैंतीस करोड़ का लॉस था तो यहाँ पे इस साल में इन्होंने 68 करोड़ का प्रॉफिट किया है। तो ये एक मुझे टर्निंग पॉइंट दिखाई दिया है इस कंपनी के अंदर कि रिसेंटली इन्होंने अपनी नेगेटिव को पॉजिटिव में कन्वर्ट किया है। और उसके बाद में आप ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ टीटीएम में देखेंगे तो लगभग पाँच पाँच सौ उनहत्तर करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है अपने ऑपरेटिंग एक्टिविटी से। तो ये एक पॉजिटिव बात मुझे इस कंपनी के अंदर नज़र आ रही है। बाकी और पीछे जो पॉइंट हमने डिस्कस किए वो थोड़े से निगेटिव हैं, तो इस चीज़ को हम कंसिडर कर सकते हैं। बट सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि रिजर्व्स डाउन होते चले जा रहे हैं और रिजर्व्स इनके पास में बिल्कुल नहीं है और लायबिलिटी बहुत ज़्यादा है। तो ये बहुत बड़ा कंसर्न है इस कंपनी में इन्वेस्ट करने से पहले हमें सोचना चाहिए। उसके बाद में अगर हम देख लें कैश फ्लो कंपनी जनरेट नहीं कर पा रही, जैसा कि हमने देखा कि अर्निंग इनकी बहुत ज़्यादा स्लो है, सेल्स हो रही है बट सेल्स ज़्यादा जो है इनके एक्सपेंसेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से इनकी अर्निंग नहीं हो पा रही है और इनका कैश फ्लो आप देखिए निगेटिव में कैश फ्लो है दोस्तों। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना चाहिए किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले। बाकी प्रमोटर की होल्डिंग बहुत अच्छी खासी है, ये एक अच्छी बात है।
आने वाले समय में अगर ये कंपनी अपने एक्सपेंसेस को मैनेज करके अगर अच्छी सेल्स ग्रोथ दिखाती है तो इसमें एक इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी हमको मिलेगी। बाकी तब तक हमें इसको वेट करना पड़ेगा कि हमें इसमें क्या करना चाहिए। बाकी चार्ट पे तो इसने जो टर्निंग स्टोरी हमें फंडामेंटल Analysis में दिखाई दे रही थी वो इसने यहाँ पे दिखा दी है, क्योंकि मार्केट जो है जो भी जो भी कंपनी के अंदर हो रहा था उसको पहले ही भाप लेती है, पहले ही ऑब्जर्व कर लेती है और मार्केट वो उस हिसाब से रनर दिखाती है, रनअप दिखाती है। तो इस चीज़ को हमें एक प्री मतलब कि प्री अंडरस्टैंडिंग में हमें इसको कंसिडर करना चाहिए था। अब कंपनी में जो रनअप आना था वो आ चुका है। अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म का चार्ट देखेंगे तो अभी तो ये ठीक है, यहाँ से पंद्रह रुपये से पचास रुपये की कंपनी हो गई है, बट अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखेंगे तो अपनी लिस्टिंग प्राइस पे भी अभी कंपनी नहीं आई। देखिए कभी ये स्टॉक ट्रेड करता था लगभग दो सौ रुपये के आसपास ट्रेड करता था, वहाँ से देखिए कंटिन्यूसली डाउन चल रहा है। तो अभी प्राइस तो फिफ्टी रुपीज़ चल रहा है। अगर आने वाले समय में कंपनी अच्छा परफॉर्म करती है तो इसको हम लोग कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। बाकी इन्वेस्टमेंट करने से पहले आपको खुद की एक रिसर्च करनी चाहिए, क्योंकि हम लोग यहाँ पे जो भी पॉइंट डिस्कस करते हैं एक अंडरस्टैंडिंग पर्पज़ से डिस्कस करते हैं, ताकि हमें एक अंडरस्टैंडिंग बने कि इस स्टॉक में हमें निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। पॉइंट्स क्लियर होने चाहिए दोस्तों इन्वेस्टमेंट करने से पहले। तो ठीक है दोस्तों, आज की Analysis में यही है। बाकी अगर आप टेलीग्राम चैनल पे आपने हमारा चैनल नहीं ज्वाइन किया तो आप इसको प्लीज़ ज्वाइन कीजिए, क्योंकि हम रिसर्च करने के साथ साथ में कुछ स्टॉक हम ऐसे फाइंड आउट करते हैं जो हम अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट करते हैं, जिससे कि आपको बहुत अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं। इस तरीके के आपको रिटर्न यहाँ पे मिल जाएंगे, आप चेकआउट कीजिए इसको। देखिए ट्वेंटी फोर परसेंट का रिटर्न। इस तरीके से आप यहाँ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इसको आप ज्वाइन करेंगे तो आपको यहाँ से अच्छे स्टॉक में यहाँ पे पोस्ट करता हूँ ताकि आप लोग उसका बेनिफिट उठा सकें दोस्तों। तो यहाँ पे काफ़ी सारी काफ़ी सारी रिसर्च मैं यहाँ पे पोस्ट करता हूँ, आप उनकी उनका ज़रूर आप बेनिफिट उठाइए दोस्तों। और चैनल को आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस आपको लगातार कंटिन्यू मिलती रहें। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रिसर्च के साथ में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, सेफ रहिए। Thank you very much.